Hello friends, welcome back to our channel Balraj trading tech. So आज की इस वीडियो में हम nifty बैंक और nifty 50 का एनालिसिस करने वाले हैं कल के लिए। सो, Nifty बैंक का ये जो कैंडल है वो तो ग्रीन कैंडल सपोर्ट लेवल पे होल्डिंग वाला कैंडल बन ही चुका है ऑलरेडी, ठीक है। एंड अभी मार्केट सिर्फ टाइम पास कर रहा है, दो तीन दिन से हम देखेंगे तो मार्केट सिर्फ टाइम पास कर रहा है। एक आध दिन हो सकता है सिर्फ एक बड़ा ग्रीन कैंडल ये डाल दे, अभी इसका टाइम पास चल रहा है, ठीक है। एक कैंडल बड़ी बना दी तो तीन दिन का टाइम पास चल रहा है। एंड फिर से हो सकता है कि एक कैंडल फिर से एक आध दिन में वो बड़ा मोमेंटम कर दे। दो तीन दिन होल्ड करने के बाद में एक्सपेक्टेड रहेगा एक मोमेंट मार्केट से वापस करने का, ठीक है। क्योंकि हम देखेंगे तो कोई भी कैंडल प्रीवियस कैंडल की लो को ब्रेक नहीं कर रही है। एवरी कैंडल अपने प्रीवियस कैंडल के सपोर्ट के ऊपर में वो कैंडल रह रही है, उसका सपोर्ट टूट ही नहीं रहा, कैंडल के लो के नीचे आ ही नहीं रहा है, वो वो वापस ऊपर की साइड में होल्ड कर रहा। हाँ, बस रेजिस्टेंस लेवल को निकाल नहीं रहा, लेकिन इसका कोशिश एक बार फिर से रह सकता है 52,744 की लेवल के पास जाने का। इस तरह से सपोर्ट पे ये स्ट्रॉन्ग कैंडल बनी है। बेयरिश के लिए इसमें तब भी सोचा जाएगा जब Nifty बैंक 50,400 की लेवल के नीचे आएगा। 50,400 का जो लेवल रहेगा Nifty बैंक के लिए सपोर्ट रहेगा। आज मंथली expiry होकर भी आप देखेंगे कैंडल की मोमेंटम को कि इतना छोटा सा कैंडल इसने बनाया हुआ है, जिसका कोई मतलब इतना छोटा कैंडल ये तो सपोर्ट लगा के चल रहा है, यहाँ पे तो सपोर्ट है ही। सो इस कैंडल के लो को हम इंतजार करेंगे, अगर मार्केट को नीचे आना है तो फिर वो सपोर्ट लेवल का ब्रेकडाउन करे। आज भी मार्केट ने दो दिन जिस रेंज में था बस उसी रेंज में आज भी Nifty बैंक का टाइम पास कर दिया, बाकी कुछ किया नहीं है। ये वाले दिन का जो मोमेंटम था ये मार्केट ऊपर की साइड में होल्ड किया, फिर ऊपर की साइड में गया, डीप मारा, फिर होल्ड किया, फिर हम ऊपर की साइड में जाते हैं एंड उसके बाद में बनता है यहाँ से सेलिंग, ठीक है। 52,300 के लेवल के पास Banknifty के लिए 52,300 का रेजिस्टेंस लेवल अगर क्रॉस होता है तो Banknifty को एक्सपेक्ट करेंगे 52,722 तक Banknifty एक्सपेक्टेड रहेगा। अगर Banknifty 52,322 की लेवल के ऊपर जाता है तो जाने के चांसेस है कि नहीं, क्या लग रहा है? जाने के चांसेस लग रहे हैं, क्योंकि ये मार्केट क्या कर रहा है, अपना सपोर्ट लेवल तोड़ नहीं पा रहा, ये सपोर्ट लेवल के ऊपर ही रह रहा है कंटिन्यूअसली, ठीक है। जब तक ये अपना सपोर्ट लेवल तोड़ेगा नहीं तो इसमें जाने के चांसेस ही बनेंगे ना, ये नीचे की साइड में आएगा ऐसा तो चांसेस नहीं लग रहे, because ये अपना सपोर्ट लेवल को होल्ड करके चल रहा है। अभी इसने जाते जाते क्या किया, एक ट्वीजर बॉटम इसने यहाँ पे फॉर्म किया है। पंद्रह मिनट Nifty बैंक में देखेंगे तो इसमें एक ट्वीजर बॉटम यहाँ पे फॉर्म किया, एक रेड कैंडल, दूसरा एक ग्रीन कैंडल, दोनों कैंडल जब सेम बनती है ना तो उसको ट्वीजर बॉटम बोलते हैं, जो कि एक बुलिश पैटर्न होता है, <clears throat> ठीक है। सो इसको अभी ये जो रेजिस्टेंस एरिया रहेगा 51,900 का, पहले तो इतना जाना इसके लिए चांसेस है कि इतना पहले ये जा सकता है ऐसा करके, एंड जो प्रीवियस रेजिस्टेंस है वो उसको निकालना चाहिए, क्योंकि सेलिंग ये बना कर बनाकर भी सपोर्ट नहीं तोड़ पा रहा।
इतने में तो इसको सपोर्ट बना दे, सपोर्ट तोड़ देना चाहिए था, बट मार्केट सपोर्ट तोड़ रहा है कि नहीं तोड़ रहा है। हाँ, अगर ये सपोर्ट को तोड़ दिया कल तो फिर उसको देखेंगे। कल ओपनिंग, मार्केट ओपनिंग के बाद में हम लोगों को बिल्कुल न्यूट्रल होकर बैठना पड़ेगा। हम न्यूट्रल होकर बैठ-, बैठेंगे उसी में हम लोगों का फ़ायदा है। अगर हम न्यूट्रल होकर नहीं बैठेंगे, कुछ ना कुछ व्यू अगर हम बना के रखते हैं तो फिर वो ठीक नहीं रहेगा, क्योंकि मार्केट अभी बिल्कुल प्रॉपर नहीं है। किसी भी साइड में मार्केट कभी भी मूवमेंट कर देता है। नीचे आना भी होता है तो पहले ऊपर की साइड में जाके एक बड़ी कैंडल डाल के सबके ऐसे निकालता है एंड फिर वो नीचे की साइड में कंटिन्यू मूवमेंट करता है। इस तरह के मार्केट अभी चल रहे हैं। अभी आज रात को फेड का मीटिंग होने वाला है, जिसमें समझ में आएगा कि फेड रेट उन्होंने कट किए हैं या इंक्रीज किए हैं, आ, तो उनका जैसे रात को मार्केट चलेगा एंड जो उनका मार्केट रहेगा बहुत अच्छा गैप अप रहा, सॉरी बहुत अच्छा पॉजिटिव रहा या बहुत अच्छा निगेटिव रहा, तो उसका इम्पैक्ट अपने मार्केट की ओपनिंग पे पड़ सकता है। पूरे दिन भर में मार्केट अपने हिसाब से चलेगा, लेकिन ओपनिंग उनके हिसाब से मार्केट फिर देने की कोशिश करता है। सो वही देखना पड़ेगा कि मार्केट अपना ओपनिंग क्या देता है। ओपनिंग पे भी डिपेंड करता है। सपोर्ट तो जब तक बनते रहेंगे तब तक हम तो इसको डाउन साइड में नहीं सोचेंगे। आज भी मार्केट का, काफ़ी टाइम उसने कोशिश किया नीचे आने का, बट वो फिर से अपने सपोर्ट के ऊपर ही रहा एंड फिर से अभी वो ऊपर की साइड में ही है। कहीं ना कहीं यहाँ पे ये डाइवर्जेंस क्रिएट कर रहा है, कहीं ना कहीं यहाँ पे ये बेस क्रिएट करने की कोशिश कर रहा है। एंड डेली का टाइम फ्रेम पे भी हम तो देख ही रहे कि मार्केट होल्ड कर रहा है एक बड़ी ग्रीन कैंडल के बाद में, तो व्यू हमारा सेम रहेगा कि बड़ी ग्रीन कैंडल के जब तक ऊपर रहेगा, हाई के जब तक ऊपर रहेगा तब तक वो पॉजिटिव है। 52,700 तक वो हम तो हम लोगों को फिर कभी भी वो मोमेंटम दिखा सकता है। लगभग यहाँ से हज़ार पॉइंट, 51,500 है ना, तो 52,500 700 ये एरिया हम लोगों को nifty बैंक में आने वाले टाइम में दिखा सकता है। क्या करेगा वो, दो तीन दिन, अभी तीन दिन हो गया उसको, एक आध दिन में एक बड़ा रैली कर देगा, एक आध दिन बस, तीन दिन पैसा खाना, चार दिन पैसा खाना, एक दिन बड़ा मोमेंटम करना, ऐसा उसका नाटक रहेगा। अभी इतना दिन टाइम पास किया है ना, तो एक आध दिन बड़ा मोमेंटम वो कर सकता है। अभी nifty का कल expiry रहेगा, ठीक है। nifty का कल जो expiry रहेगा, अभी देखते हैं nifty ने 24,951 पे क्लोजिंग किया है। nifty ने 24,951 पे इसने क्लोजिंग किया है। इसका जो ये जो कैंडल है ना, रेड वाली कैंडल, इसके अंदर दो इनसाइड कैंडल है, ठीक है। रेड कैंडल के अंदर दो इनसाइड कैंडल है, मतलब क्या कर रहा है ये, ये एटीएच के पास में टाइम पास कर रहा है। अभी Banknifty को निकलना चाहिए ना, Banknifty के ऊपर भागना चाहिए, क्योंकि Banknifty ऑलरेडी नीचे है, Banknifty नीचे है, बट ये तो अपने एटीएच पे आके ऑलरेडी खड़ा है। एंड अभी दो दिन बाकी है वीक में, वीक का कैंडल अगर आप देखोगे तो वीक का कैंडल क्या बन रहा है वो भी आपको समझ में, अभी तक तो ये रेड दिखा रहा था, रेड हैंगिंग मैन दिखा रहा था, बट अभी ये ग्रीन दिखा रहा। अगर ये दो दिन में भी अच्छा मोमेंटम कर गया, गुरुवार का दिन और फ्राइडे का दिन रहेगा, थर्सडे और फ्राइडे दो दिन रहेगा, दो दिन में से किसी एक दिन भी अच्छा मूवमेंट कर गया तो इस तरह का कैंडल बन सकता है। वापस वीक छोड़ के वापस ये मार्केट ऊपर जा सकता है, ऐसा करके कैंडल ग्रीन कलर का बन सकता है।
ठीक है, वहीं पे हम डे का कैंडल देखेंगे तो इनसाइड कैंडल है, एक रेड कैंडल के अंदर दो कैंडल बनी हुई है। सो जो ये वाला जो एरिया रहेगा ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का कंटिन्यूस रेजिस्टेंस एरिया बन रहा है nifty बैंक nifty के लिए। ट्वेंटी फाइव थाउजेंड निकलना इंपॉर्टेंट है। अगर nifty nifty बैंक अगर पॉजिटिव जाता है तो फिर nifty भी वही कोशिश करेगा। इसने जो इन्वर्टेड हैमर कैंडल बनाई है, जहाँ से इसका क्लोज है वहीं से आज का कैंडल ओपन हुआ है। सो आज की कैंडल का सिंपल लो मार्क करेंगे, आज की कैंडल के लो के नीचे नहीं आता है तो nifty को और ऊपर की साइड में जाने का फिर से चांसेस बन सकता है। ये सिर्फ लर्निंग पॉइंट, लर्निंग पर्पज़ के लिए मैं आपके साथ ये पॉइंट डिस्कस कर रही हूँ। जो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है मैं सिर्फ वो पॉइंट ऑफ व्यू आपके साथ मैं डिस्कस कर रही हूँ, कोई सजेशन वगैरह कुछ भी नहीं है। अभी आप यहाँ पे देखोगे तो ये वाला कैंडल का लो रहेगा, वो ये वाला हैमर कैंडल जो दिख रहा है आपको बेस पे बना था, ये वाला जो हैमर कैंडल रहेगा इसका लो रहेगा वो कि इस कैंडल के लो के जब तक हम ऊपर है, ये वाला जो हैमर कैंडल है इसके जब तक हम लो के ऊपर है तब तक ये nifty पॉजिटिव है, यानी कि twenty four thousand seven seventy seven का लेवल एक सपोर्ट लेवल है। जब तक nifty twenty four thousand seven seventy seven के सपोर्ट लेवल के ऊपर रहेगा तब तक इसमें बुलिशनेस हम लोगों को देखने को मिल सकती है। बस कंटिन्यू रेजिस्टेंस बना रहा है twenty four thousand nine hundred eighty के लेवल का, twenty four thousand so twenty four, twenty four thousand five hundred का एक साइकोलॉजिकल रेजिस्टेंस लेवल है जहाँ पे हम लोगों को, सॉरी पच्चीस हज़ार एक रेजिस्टेंस लेवल है जहाँ पे हम लोगों को दो बार प्रॉफिट बुकिंग आते हुए देखने को मिली है। ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के लेवल का अगर ये ब्रेकआउट करता है तो एक मोमेंटम ऊपर की साइड में हम इसको एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बाकी nifty बुलिश रेंज में ही मानेंगे उसको, क्योंकि डाउन साइड से एक अच्छा सा रैली किया था एंड फिर हम कंसोलिडेट किया एंड फिर से ऐसा एक रैली का एक्सपेक्टेशन, एक्सपेक्टेशन है nifty से। सो let's see, ऐसा अगर ये price action अगर वगैरह बनाता है, सपोर्ट तोड़ता नहीं है, तो nifty में हम ऑल टाइम हाई और पहुंचते हुए देखने को हम लोगों को मिल सकता है। एवरी डीप के बाद इसमें बाइंग चल रहा है आजकल, ठीक है, जितना भी डीप लगाता है उसमें फिर से इसमें बाइंग आ जाता है। ट्वेंटी फोर थाउजेंड जाने का कोशिश किया था यहाँ पे ट्वेंटी थर्ड जुलाई को, लेकिन वहाँ से वापस इसने सपोर्ट लेकर वापस ये ऊपर की साइड में आ गया। तो बस वही उसके चांसेस बन रहे हैं कि ये मार्केट कहीं ना कहीं डीप मारकर ऊपर की साइड में ही जा रहा है। अभी तो आ, मार्केट का ओपनिंग देखते क्या होता है, अगर बहुत अच्छा पॉजिटिव ओपनिंग हो गया, बहुत बहुत अच्छा नेगेटिव ओपनिंग हो गया एंड सपोर्ट के नीचे इनकेस nifty मान लेते हैं कि ओपनिंग दे देता है twenty four thousand seven seventy seven के नीचे अगर nifty ओपनिंग दे देता है इस लेवल के नीचे, तो फिर सोचना पड़ेगा क्या इस लेवल से बाइंग आ रही है फटाक से एंड रिवर्सल होके ऊपर जाता है तो अच्छा रहेगा अपसाइड के लिए, नहीं तो फिर सेलिंग के लिए हम उसमें देख सकते हैं। ठीक है, बस इस वीडियो में इतना ही। बाकी जो कुछ expiry इसका भी रहेगा, प्रीमियम डी के इसका भी डेफिनेटली चलने वाला है। सो बहुत ज़्यादा संभल के, बहुत ज़्यादा केयरफुली आपको कदम रखने हैं। एंड हाँ, रिस्क मैनेजमेंट, स्टॉप लॉस ज़रूर फॉलो करो, नहीं तो मार्केट में आप लोगों को टिकने नहीं देगा मार्केट, ये चीज़ आपको समझनी है। सो जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू गाइस, जय हिंद, राधे राधे।